डॉक्टर साहब, मेरा लिंग छोटा है, शादी के बाद बीबी असंतुष्ट होगी, लिंग का परिमाण को बढ़ाने के लिए क्या करना है?
कई पुरुषों को एक प्रकार की शंका होती है, लिंग का परिमाण, लिंग का साइज बड़ा हो तो अच्छा दिखेगा, वही ही मैन होगा, ऐसा ये समझते हैं। लिंग बड़ा साइज होने से, परिमाण होने से उसका जो पुंसत्व होगा वो बहुत अच्छा रहेगा, ऐसा समझते हैं। उतना ही नहीं, वे समझते हैं कि लिंग छोटा है तो उनकी बीवी को उतना संतुष्ट नहीं होगी, बीवी संतुष्ट नहीं होगी, ऐसा समझते हैं। लेकिन ये ठीक बात नहीं, गलत धारणा है। पुरुष का लिंग साधारण तौर पर दो इंच से चार इंच के बीच में रहता है। सभी को पहले समझना, दो इंच से चार इंच तक होता है। लेकिन जब लिंग का परिमाण बढ़ेगा तब दो इंच वाला पाँच इंच होगा या छः इंच होगा। वैसे ही चार इंच वाला लिंग भी चार पाँच इंच होगा या छः इंच होगा, उतना ही, उतना लेकिन थोड़ा फर्क नहीं होगा, नहीं रहेगा, फर्क नहीं रहेगा। इसलिए लिंग के परिमाण के बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं। ये एक बात समझना, औरत को संतुष्ट होने के लिए क्या चाहिए? वो पुरुष उसको फोरप्ले करना, उसको यौन उत्तेजना करना है। यौन उत्तेजना, एरोजल उनको बोलते हैं, एरोजल, लैंगिक प्रेरणा। जब फोरप्ले करेंगे चुंबन से, चुंबन ओठों पर ही नहीं, गधे पर, के स्तनों पर, वैसा चुंबन करने से उस औरत की प्रेरणा बढ़ेगी, लैंगिक प्रेरणा बढ़ेगी। इसको बोलते हैं एरोजल, यौन उत्तेजना होती है। इसके जो औरत की योनि होती है उसका लेंथ कितना वो रहेगा आपको मालूम है? केवल साढ़े तीन इंचेस होगी। लेकिन लिंग के परिमाण के प्रकार वह बड़ा होता है, वैसा इलास्टिक होता है, उससे उसमें मांसपेशी उस प्रकार में लॉर्डर लेंथ होता है। लेकिन औरत को सुख देने वाली लैंगिक नाड़ियाँ केवल योनि में दो इंचेस तक ही होते हैं। उसके बाद कोई भी लैंगिक प्रेरणा देने वाली नाड़ियाँ योनि में नहीं रहेंगी, केवल दो इंचेस तक। लेकिन जब लिंग साइज बढ़ेगा, जब लिंग का साइज वो तो चार इंचेस, फाइव इंचेस, फाइव इंचेस या सिक्स इंचेस होता है, चार पाँच छः इंचेस तक होता है। लेकिन योनि में केवल दो इंचेस तक हुई, दो इंचेस तक ही लैंगिक प्रेरणादायक और लैंगिक का नाड़ियाँ होती है। इसलिए इस आदमी को अपने बीबी के बारे में शंका है कि उसका लिंग छोटा है, मेरी बीवी संतुष्ट होगी या नहीं। जरूर संतुष्ट होगी, इसमें कोई भी का शंका नहीं, संदेह नहीं, डाउट होने की जरूरत नहीं है। क्यों, क्या चाहिए उसको? फोर प्लेस से लैंगिक प्रेरणा देना है, उसे संतुष्ट होने तक वो तो वो जो स्ट्रोक्स देते रहना है, वही चाहिए। लिंग का परिमाण कितना हो उससे कोई संबंध नहीं है। लिंग छः इंचेस वाला हो, सात इंचेस वाला हो, कोई कोई भी, लेकिन जब तक उसको संतुष्ट होगा तब तक स्ट्रोक्स देते ही रहना है, तभी वो संतुष्ट होगी। लिंग के लिंग के लिंग के साइज पर उसके कोई भी संतुष्ट होना ना होना आधारित नहीं है। इसलिए इसको ये चाहिए कि लिंग का परिमाण की चिंता करने की जरूरत नहीं। जब शादी हो जाएगी, शादी होने के बाद उसको बीवी के साथ प्रेमपूर्वक romantic बिहेवियर, romantic टच, ये सब रहना है, तब जरूर उसको पसंद आ जाएगी।
और कुछ वीडियो के लिए 20 करोड़ व्यूज को निकट वाली doctor Samaram multi channel network समर्पित सुख संसार चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और नीचे हुए घंटे के निशान पर दबाइए।
Please download Samaram multi-channel app and watch your favorite channels from your mobile. App available on Google Play Store and subscribe to the channels.